Hello everyone, good morning to all of you and welcome to the Engineers Adda247. हम दोबारा मिल रहे हैं अब रिगार्डिंग द मैथ्स, ठीक है। सो, जैसा आपको पता है कि आज हम पढ़ने वाले हैं पाइप एंड सिस्टर्न, because आपने थंबनेल में चेक भी कर लिया होगा और मैंने बता भी दिया था आपको कि जो टाइम एंड वर्क है उसके ख़त्म होते ही हम पाइप एंड सिस्टर्न को पढ़ेंगे और उसका बेसिक चीज़ें जो है आज हम वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो, एक बार जल्दी से मेरे को कमेंट करके बता दो कि सब कुछ क्लियर है, ऑडियो वीडियो सबको दिख रहा है प्रॉपर कंडीशन में, सब कुछ सही है, तो फिर हम स्टार्ट करते हैं सेशन को, ठीक है। एक बार जल्दी से मेरे को कमेंट करके बता दो कि सब कुछ सही है सर, जल्दी से बताओ कमेंट करके कि हाँ सर सब कुछ सही है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो आपको बता ही दिया मैंने, पाइप एंड सिस्टर्न। तो पाइप एंड सिस्टर्न जो है बेसिकली इसके क्वेश्चंस आपको दिख जाते हैं एग्जाम में कभी-कभी, क्योंकि ये आपका पूरा का पूरा बेस्ड है टाइम एंड वर्क पे, ठीक है। सो टाइम एंड वर्क का जैसा कॉन्सेप्ट है सेम टू सेम इसका है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, ठीक है। ऑल ओके, ठीक है सुनील। तो एक बार सभी से रिक्वेस्ट है गाइज, एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर कर दो, क्योंकि अभी तक आपने किसी ने शेयर नहीं किया है, ये गलत बात है, है ना। जल्दी से शेयर करो सेशन को। और पाइप एंड सिस्टर्न में आपको पता ही है नल और टंकी, तो पाइप एंड सिस्टर्न में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो टाइम एंड वर्क की जैसा ही है, ठीक है। टाइम एंड वर्क में जो हमने पढ़ा था कि अगर ए किसी काम को इतने दिन में कर रहा है, बी उसी काम को इतने दिन में कर रहा है, टोटल मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो वो ही कॉन्सेप्ट आपका पाइप एंड सिस्टर्न में भी दिखेगा आपको। पाइप एंड सिस्टर्न में कैसे क्वेश्चन दिखेंगे आपको कि सपोज एक पाइप है वो इतने दिन में फिल कर देता है, दूसरा पाइप इतने दिन में फिल कर देता है, तो दोनों मिलकर कितने दिन में फिल करेंगे, है ना, इस तरह के दिखेंगे। प्लस आपको ऐसा दिख सकता है कि एक अगर फिल करने वाला है, दूसरा निकालने वाला है, आउटलेट पाइप है, तो तब क्या सिचुएशन क्रिएट होगी, ठीक है। खम्मा गणी सर <laughs> हिमांशु कैसे हो, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको इसमें दिखेंगे, ठीक है, वही हमें आज डिस्कस करना है। तो पहले तो सभी का welcome है गाइज, और अगर अभी तक आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया तो फटाफट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। अड्डा की एप्लीकेशन को कहाँ से करोगे, प्ले स्टोर से। ये जितने बेनिफिट्स आप देख रहे हो सारे बेनिफिट्स आपको उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है यहाँ से पढ़ लो, है ना, डायरेक्ट क्वेश्चन अप्लाई कर दो, पर डे के करंट अफेयर्स आते हैं। ऐसे ही डेली क्विजेज में आप जाके मैथ्स के क्विजेज दे सकते हो, है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट है सबके सब। तो ये डाउनलोड करके आप आसानी से चीज़ों को हासिल कर सकते हो। और ये काम तो आपने किया होगा अभी तक, नहीं किया तो कर लो। सब्सक्राइब करने का काम, engineers adda247 के सब्सक्राइब कर दो फटाफट, क्योंकि इस पर टैग प्लस नॉन टैग आपको दोनों के दोनों कंटेंट आपको मिल रहे हैं। Hello Ritesh, good morning, good morning everyone. ठीक है, सो आज जो हम करने वाले हैं स्टार्ट वो होगा पाइप एंड सिस्टम। तो बेसिक चैप्टर है, ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट बड़ा सा चैप्टर नहीं है, छोटा सा चैप्टर है। और ये आपको पता है कि इस पर बेस्ड है पूरा का पूरा टाइम एंड वर्क पे। तो जैसे टाइम एंड वर्क के ही कॉन्सेप्ट था वही आज हम इसमें डिस्कस करेंगे। ठीक है, hello Swati, good morning, good morning everyone. एक बार जल्दी से सबके सब शेयर कर दो सेशन को, क्योंकि only seven likes eight people watching. ठीक है, तो अगर आपको पाइप एंड सिस्टम पढ़ना है ना, पाइप एंड सिस्टम में तो होता क्या है, जैसे मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे कि एक पाइप है वो अगर दस दिन में फिल कर रहा है, दस मिनट में फिल कर रहा है किसी टैंक को, है ना, और बी उसी टैंक को फिल करने में पंद्रह मिनट ले रहा है। ठीक है, ये बिल्कुल वैसा ही होगा टाइम एंड वर्क जैसा ही। ठीक है, तो यहाँ से आप ये पता लगा सकते हो जो ज़्यादा टाइम लेगा तो उसकी इफिशियंसी पाइप की क्या होगी, कम हो जाएगी, है ना। तो टाइम जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसका, इफिशियंसी का। ठीक है, सो अगर आपको इफिशियंसी बढ़ानी है ना, अगर इफिशियंसी को इंक्रीज करना है तो आपको टाइम को कम करना पड़ेगा, यानी कि जो कम टाइम लेगा यानी कि वो पाइप अच्छा होगा। ठीक है, क्लियर है, इजी सा कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ठीक है, तो वही मतलब प्रोसेस सेम है, है ना। प्रोसेस वही है कि एलसीएम निकालोगे वहाँ से एफिशिएंसी निकलेंगी, टोटल कैपेसिटी पता चल जाएगी। टाइम एंड वर्क में हम यहाँ क्या बताते थे इसको, जब एलसीएम लेते थे, जैसे एलसीएम कितना आ गया यहाँ से तीस, हम यहाँ टोटल वर्क बताते थे, है ना, टोटल वर्क कितना हुआ। लेकिन यहाँ क्या होगा, यहाँ टोटल वर्क ना होकर टोटल कैपेसिटी हो जाएगा। ठीक है, टीसी लिख देंगे इसको हम। टोटल कैपेसिटी मतलब कि टैंक की फुल कैपेसिटी कितनी है, वॉल्यूम कितना है, कितना पानी उसमें आ सकता है। तो थर्टी लीटर या थर्टी यूनिट हम बोल सकते हैं, यहाँ से आपको आ सकता है। ठीक है, यहाँ से इफिशियंसी अगर मेरे को निकालनी है कि टैंक कौन सा अच्छा होगा तो वो कैसे निकलेगा, टोटल वर्क को या टोटल कैपेसिटी को आप इससे डिवाइड करोगे तो यहाँ से तीन यूनिट, यहाँ से दो यूनिट, तो थ्री इस टू टू जो है एफिशिएंसीज आ जाती थी। ठीक है, ऐसे ही करते थे। Hello sir, good morning. Hello Amit, आपका पुराना स्टूडेंट हूँ सर। <laughs> अच्छा ठीक है अमित, ठीक है, चलो अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन की तरफ बढ़ना। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक बार खुद से ट्राई करो और फिर मैं बता रहा हूँ कैसे इसको सॉल्व करेंगे। <clears throat> ठीक है, कैसे इसको सोल्व करेंगे मैं बताता हूँ फिर, बताइए आंसर।
बताइए आंसर क्या होगा। <clears throat> आसान सा क्वेश्चन है काफ़ी, है ना, काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है कि एक पाइप है वो फिल कर रहा है एक टैंक को छः घंटे में, ठीक है। So what part of the tank will be filled in the एक घंटा। आसान है बहुत, है ना। अगर पूरा का पूरा पाइप जो है, पूरा का पूरा जो टैंक है वो छः घंटे में फिल हो जाता है तो एक घंटे में कितना होगा, वन बाई सिक्स, है ना। टोटल कैपेसिटी तो आपको पता चल गई ना यहाँ से कि टोटल कैपेसिटी या टोटल वॉल्यूम कितना था। टोटल कैपेसिटी कितनी थी? आ, अच्छा, एक पाइप जो है फिल करने में कितना छः घंटे ले रहा है, तो एक घंटे में फिल कराना है मेरे को, तो एक घंटे में कितना फिल हो जाएगा, वन बाई सिक्स, है ना। तो one by six will be the answer, easy, ठीक है। इसको बताओ। Energetic good morning Kaushik sir, hello Sujit, क्या हाल है आपके? हेलो स्वागिता, सभी को गुड मॉर्निंग। ये एक आउटलेट पाइप है वो फिल कर रहा है, तो आउटलेट पाइप और इनलेट पाइप पहले मैं दो चीज़ें आपको बता देता हूँ, है ना। पहले आप एक बार ट्राई कर लो इसको, क्योंकि इसमें दो पाइप होते हैं, एक आउटलेट एक इनलेट पाइप, ठीक है। तो एक आउटलेट पाइप होता है, एक इनलेट पाइप होता है इसमें। जैसे कि ये टैंक है आपका सपोज, है ना, इसमें पानी भरा हुआ है, तो एक आउटलेट पाइप होगा, एक इनलेट पाइप होगा। इनलेट पाइप का मतलब है, सपोज करो यहाँ एक इनलेट पाइप लगा हुआ है, है ना। इनलेट का मतलब हुआ कि जो पानी को फिल करेगा इसमें, ठीक है। एक आउटलेट पाइप भी होगा इसमें, है ना, वो क्या करेगा, आउटलेट पाइप क्या करेगा, वो पानी को निकालेगा बाहर से, तो खाली कर रहा होगा, तो खाली कर रहा होगा, that's why कि उसकी इफिशियंसी माइनस में लेके चलेंगे हम, ठीक है। जैसे हम टाइम एंड वर्क में करते थे, ठीक है। अच्छा अमित कुछ कह रहे हैं I think. Sir मेरा SSC JE pre mechanical से क्लियर हो गया है, मेंस की प्रिपरेशन कर रहा हूँ अभी, इसलिए लाइव क्लास नहीं ले पाता। अच्छा ठीक है अमित, ठीक है, अंडरस्टूड अंडरस्टूड गाइस। देख एक आउटलेट पाइप है, है ना, वो क्या कर रहा है, आउटलेट पाइप खाली करेगा टैंक को, है ना, एम्प्टी कर रहा है। आ, कितने घंटे में, तीन घंटे में। तो इसने पूछा कि in what time the pipe two third of the part will be cistern. अच्छा दो बटे तीन काम जो है, दो बटे तीन वर्क, टू बाई थर्ड जो है टैंक का, वो कितने सिस्टर्न का कितने टाइम में खाली हो जाएगा, ठीक है।
खाली कितना कर रहा है, तीन घंटे में ना, तीन घंटे में खाली कर दे रहा है। कितना कराना है आपको, टू थर्ड, यानी कि two by three, two third काम कराना है अगर आपसे तो दो घंटे में, दो घंटे में पूरा का पूरा खाली हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आसान, इजी है ना। सो टू थर्ड यहाँ से हो जाएगा, बचा कितना है वन थर्ड, तो वन थर्ड आपका बच जाएगा इसमें, ठीक है ना। Hello Payash, good morning, good morning. Easy था। <clears throat> ठीक है, दो घंटे आपका आ जाएगा। इसको बताना, इसको बताइए, इसको बताइए क्या आंसर इसका आएगा, है ना। There are the two taps हैं ए और बी, वो फिल कर रहे हैं, तो इनलेट पाइप है वो दोनों के दोनों, ठीक है। इनलेट अगर पाइप है और उनको फिल कराना है आपको, the tank will be fill in the forty minutes, both taps are on. अगर दोनों के दोनों टैप्स ऑन कर देते हैं हम, तब वो कर रहे हैं, तो same tank can be fill the, अच्छा साठ minute, if tap A alone is on, अच्छा so how much time B अकेला कितने दिन में, कितने टाइम में उसको फिल करेगा, ये आपसे पूछा है। कितना आंसर आ रहा है बताओ, eighty minutes, okay very good, बहुत बढ़िया। देखो दो टैप्स हैं आपके पास, ठीक है, ए और बी जो फिल करेंगे, ठीक है, दोनों फिल वाले हैं, मतलब कि इनलेट पाइप्स हैं, और tank will be fill in the forty minutes, तो चालीस मिनट में फिल होते हैं अगर दोनों के दोनों टैप्स को ऑन कर दिया जाता है एक साथ। तो दोनों के दोनों टैप्स कौन से हैं, यानी कि ए प्लस बी को जब मैं ऑन करूंगा तब जाके चालीस मिनट लगेंगे उनको, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। The same tank can be fill, तो सेम टैंक को फिल कर सकते हैं हम साठ मिनट में अगर सिर्फ ए ही ऑन होता है, सिर्फ अकेला जो है ऑन करेगा, तो अगर अकेला ऑन करेगा तो साठ मिनट लेगा वो, मतलब ज़्यादा टाइम ले रहा है, है ना, ऑब्वियसली ज़्यादा लेगा, क्यों, क्योंकि अकेला है। तो यहाँ से अगर मैं बी की इफिशियंसी निकालना चाहूँ तो निकाल सकता हूँ, कैसे, ये कितना हो जाएगा, टोटल कैपेसिटी एक सौ बीस, टैंक की टोटल कैपेसिटी हो जाएगी वन ट्वेंटी, यहाँ से हम देखेंगे तो कितना आ जाएगा इफिशियंसी थ्री, यहाँ से देखेंगे तो कितना आ जाएगा टू, अगर ए प्लस बी की इफिशियंसी तीन है और ए की इफिशियंसी आपकी दो है तो बी की इफिशियंसी तो पता चल जाएगी ना आपको कितना, one unit, one unit per minute है ना, एक मिनट में एक ही यूनिट आपका इफिशियंसी होगी इसकी। तो इतना यूनिट जो है वो फिल कर देती है, पाइप बी फिल कर देता है एक मिनट की अगर हम बात कर रहे हैं तो। आपसे पूछा क्या है, आपसे तो पूछा कि हाउ मच टाइम, कितना टाइम लेगा वो बी अकेला जब फिल करेगा पूरे टैंक को। पूरा टैंक कितना है 120 का, पूरा टैंक कितना है 120 का। फिल कौन करेगा, फिल करेगा एक यूनिट के हिसाब से बी, तो बी नीचे आ जाएगा यानी कि वन यूनिट। तो टोटल टाइम आपको कितना लगने वाला है 120 minute. That is option number D guys. ना कि आप 80 80 जो आंसर कर रहे थे वो कौन कौन थे, मेरे को नाम बता दो एक बार बस। 80 80 कौन, किस किस का आंसर आता, हिमांशु यादव एंड अनु कुमारी सिंह। 80 आंसर नहीं आएगा, ठीक है, समझ में आया सबको? <clears throat> ठीक है, ये तो देखो ना कौन पूछा है क्या पूछा है, है ना, कोशिश तो किया करो सही से करने की। आपसे पूछा बी अकेला कितने दिन में फिनिश करेगा, तो बी की इफिशियंसी तो निकालनी पड़ेगी ना आपको पहले, तभी तो हम बी के बारे में बता सकते हैं। ठीक है, तो बी की इफिशियंसी कितनी आएगी, वन यूनिट। तो एक यूनिट काम कराना है, टोटल कैपेसिटी आपको पता है, टोटल कैपेसिटी टैंक की कितनी है 120। तो एक अगर 120 यूनिट को फिल कराना है, एक की स्पीड से फिल होगा तो कितने मिनट लगेंगे, 120 ही मिनट लगेंगे। ठीक है, क्लियर सबको? चलें आगे, चलो इसको बताओ सर, बिना पेन के बन गया था ये, अच्छा वेरी गुड। <clears throat> इसको बताइए फिर, एक पाइप है, एक पाइप है वो फिल कर रहा है दस घंटे में, ठीक है, while and another pipe can empty it, अच्छा खाली करने वाला भी है अपने पास एक, ठीक है, तो फिल करने वाला है, खाली करने वाला भी। सर क्वेश्चन कट हो रहा है, एक सेकंड रुको तो, कहाँ से, अच्छा एक सेकंड रुको तो, आप करो इतने, मैं ठीक कराता हूँ उसको।
अभी ठीक है गाइस, बताओ। Thank you computer ji. Sir DRDO की, हाँ हाँ साइट ओपन नहीं हो रही भूपेंद्र, वो है ना बहुत गंदी साइट चल रही है डीआरडीओ की। देखो एक पाइप है, can fill a tank in दस घंटे, तो फिल करने वाला है इनलेट पाइप है दस घंटे में, वाइल अनदर अनदर पाइप है, दूसरा पाइप है वो खाली कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है दस घंटे में, ठीक है। So find the time taken to empty the tank when the both the pipe are open simultaneously. मतलब अगर दोनों को एक साथ मैं ओपन करा दूंगा तो फाइव जो पाइप है वो जो सिस्टर्न है वो खाली होगा, खाली होगा। That's why कि जो खाली करने वाला है, आ, जो खाली करने वाला आपका पाइप है वो उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा आने वाली है। कुल यहाँ से ये समझ में आ जाना चाहिए था आपको, ठीक है। तो देख लेते हैं, तो ए जो है वो फिल करने वाला है, तो इसको मैं बता देता हूँ इनलेट पाइप, ठीक है, वो दस घंटे ले रहा है। और दूसरा जो पाइप है वो क्या है, बी को मान लेते हैं इसको, ये आउटलेट पाइप है, ठीक है, ये खाली करेगा, ठीक है, छः घंटे में, ठीक है। यहाँ से क्या करेंगे, दोनों की एफिशिएंसी आ जाएगी, है ना, दोनों का टोटल कैपेसिटी आ जाएगी टैंक की। कितना ले लेंगे, बीस तीस थर्टी ले लेंगे, यहाँ तीन और यहाँ पाँच, ठीक है। अब जो खाली करने वाला है वो माइनस से डिनोट कर देता हूं मैं, सो दैट्स आप ये समझ जाओ कि ये आउटलेट पाइप है बस, है ना। तो अगर इनलेट होता तो दोनों प्लस हो जाते। अभी मेरे को दोनों को एक साथ ओपन कराना है, साइमल्टेनियसली ओपन कराना है दोनों को, तो कितना टाइम में खाली हो जाएगा। अब देखो ए प्लस बी जब आप करोगे ना तो यहाँ तीन और ये माइनस पाँच होगा, क्यों, ये आउटलेट पाइप है। तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो कितना बचा, दो, है ना। माइनस बस इतना डिनोट कर रहा है कि वो आउटलेट पाइप हुआ, ठीक है। टोटल कितना है, दो। टोटल कैपेसिटी कितनी थी आपकी, तीस। दो की स्पीड से आपको कराना है तो कितना घंटे लगने वाले हैं आपको, कितना टाइम लगने वाला है, पंद्रह घंटे, फिफ्टीन आवर्स, ठीक है। सिद्धांत तीस नहीं होगा आंसर, क्या कर रहे हो आप, कैसे कर रहे हो तीस? तीस आंसर नहीं आएगा।
ठीक है, इजी है, बस आउटलेट और इनलेट पाइप का कॉन्सेप्ट है वो समझ लो। चलो इसको बताओ, अभी तो क्वेश्चन नहीं कट रहा ना बिल्कुल भी, अभी तो ठीक है ना। इसको बताइए, इसमें तीन टैप्स रखवा दिए मैंने, इसमें मैंने तीन आ, अच्छा पहले का बोला था, ठीक है ठीक है ठीक है, तीन टैप्स है इसमें, है ना, तो तीन टैप्स फिल करेंगे सिस्टम को पूरे, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। इसको बताइए कैसे होगा ये क्वेश्चन। और गाइज एक बार सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो जिस जिसने अभी तक नहीं किया है तो, है ना, ये तो बहुत गलत बात है, इतने कम लाइव लर्नर आ रहे हैं, एटलीस्ट हाफ सेंचुरी तो होनी चाहिए थी। ठीक है, सो अभी मैं क्या सोच रहा हूँ, अगर आप कहते हो तो मैं कराऊंगा, है ना, क्योंकि आपकी परमिशन ज़रूरी है। तो मैं सोच रहा हूँ कि प्री वाई क्यू जितने भी हैं, है ना, चाहे वो UPMRC के हों, चाहे वो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हों, double A I A T C वाले, है ना, तो अगर आप चाहते हो तो मैं प्रीवियस ईयर करा देता हूँ, इफ़ you want, अगर आप ऐसा चाहते हो तो। तो एक सीरीज चल जाएगी पी वाई क्यू की, तो अच्छा खासा कलेक्शन हो जाएगा आपके पास वो। बताइए मेरे को एक बार बता दो। और अगर आप चाहते हो कि नहीं sir R R B J E का भी इसमें इंक्लूड कर दो, है ना, R R B J E भी होपफुली दिखे दिखेगा आपको 2023 में, तो उसके जो मैथ्स वाले क्वेश्चन है वो भी आप पी वाई क्यू इसमें डलवा दो, है ना, वो भी सॉल्व करवा दो प्लीज़, क्योंकि बहुत सारे डेटा है पी वाई क्यू का, आर आर बी JE का, और एक्चुअल क्वेश्चन है वो, है ना। अगर आप चाहते हो तो एक बार मेरे को कमेंट करा दो, यस सर करवा दीजिए। बट मैं वही पूछना चाह रहा हूँ, अगर मैं कराऊंगा तो मेरे को यहाँ स्ट्रेंथ दिखनी चाहिए, है ना, स्ट्रेंथ मतलब कि आप होने चाहिए, मेरा साथ देना चाहिए आपको, है ना। अगर मैं यहाँ करवा रहा हूँ, मैं क्लास लूँगा अगर पी वाई क्यू की, सारे के सारे आर आर बी JE के, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के, UPMRC के, सबके आपको पी वाई क्यू सॉल्यूशन मिल जाएंगे। बट उसके लिए उसके लिए उसके लिए मेरे को यहाँ बच्चे दिखने चाहिए एटलीस्ट हंड्रेड प्लस, है ना। बताओ सर सारे पी वाई क्यू करवा दीजिए, बहुत हेल्प हो जाएगी सर आर आर बी JE के भी।
हाँ ये लिखा तो है R R B J भी, स्वागत आर आर बी जे लिखा है, बट मेरे को हंड्रेड प्लस चाहिए फिर यहाँ मिनिमम, है ना, एटलीस्ट बता रहा हूँ मैं, क्योंकि इंटरेक्शन तभी हो पाएगा, है ना। मैं यहाँ क्वेश्चन पूछूंगा तो आपको आंसर देना पड़ेगा वहाँ से, है ना, वो इंटरेक्टिव क्लास रहेगी, वो तभी हो पाएगा जब हंड्रेड प्लस होंगे यहाँ स्ट्रेंथ, मिनिमम कह रहा हूँ मैं, है ना, एटलीस्ट लिख दिया मैंने इस वजह से, ठीक है। बताओ क्या बोलती है पब्लिक, बताओ पब्लिक क्या बोलते हो। तीन टैप्स हैं, ठीक है, are fitted in a cistern, ठीक है, एम्प्टी सिस्टर्न जो है is filled by the first और द सेकंड, तो पहला और सेकंड पाइप जो है ना वो फिल करने वाला है। तो ए जो है ये भी इनलेट पाइप है जो खाली टैंक को फिल करेंगे, ए तीन घंटे में फिल कर रहा है, दूसरा भी इनलेट पाइप है आपका, वो भी फिल कर रहा है चार घंटे में, ठीक है, ठीक है, दोनों क्या है फिल करने वाले हैं। The full cistern जो है खाली कर रहा है बाय द थर्ड टैप, जो तीसरा टैप है आपके पास, तीसरा जो पाइप है वो क्या है फिल नहीं कर रहा, वो खाली कर रहा है। तो ये आउटलेट पाइप है, यानी कि यहाँ माइनस समझ लो इसको, इफिशियंसी में माइनस आएगा। और कितने घंटे में फिल कर खाली कर रहा है, पाँच घंटे में। If three all three taps are open in simultaneously, तीनों के तीनों एक साथ स्टार्ट हो जाते हैं तो खाली करने में एम्प्टी सिस्टर्न will, अच्छा खाली वाली जो सिस्टर्न है वो कितने दिन में कितने टाइम में फिल हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चल गया कितना आ, आ, पाँच तीस साठ आ जाएगा, है ना। ये कितना हो जाएगा बीस, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच चौक तीस, पैंतीस, साठ ही आ जाएगा ना। हाँ, चार से इसको करेंगे तो पंद्रह चौका साठ, और छः से इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा बारह पंजे साठ, ठीक है। अब ये सी वाला तो आउटलेट पाइप है, तो तीनों को एक साथ ओपन कराना है, ठीक है, साइमल्टेनियसली। खाली टैंक जो है कितने टाइम में फिल हो जाएगा आपको ये पूछा है, तो बीस और पंद्रह तो ये ऐड हो जाएंगे, क्यों, क्योंकि ये इनलाइट पाइप है, तो टोटल हो गया पैंतीस यहाँ, और माइनस बारह होगा क्योंकि ये आउटलेट पाइप है, तो बचा कितना यहाँ से तेईस, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, टोटल आ गया ट्वेंटी थ्री। अब टोटल कैपेसिटी कितनी थी आपके पास, साठ, सिक्सटी, सिक्सटी को आपको ट्वेंटी थ्री से डिवाइड भी करना होगा, है ना। अच्छा पॉइंट में निकाल वैसे निकाल लेते हैं, तो तेईस दूनी छियालीस, तेईस तीन उनहत्तर, तो तेईस दूनी छियालीस तो यहाँ हो जाएंगे फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स करोगे तो चौदह बच जाएगा, है ना, डिवाइडेड बाई तेईस, तो टू फोर्टीन बाई थ्री, दो सही चौदह बटे तेईस, that is option number B will be the correct answer. Clear सबको?
आ, हमको अपनी ड्रीम जॉब लेनी है इसलिए सर की क्लास लेनी है, ठीक है जी। चलो इसको बताओ, इसको बताइए क्या आंसर आएगा। एक पाइप है वो फिल कर रहा है तीस मिनट में, वाइल पाइप बी जो है वो भी फिल कर रहा है सेम टैंक को टेन मिनट्स में, और पाइप सी भी है वो खाली करता है। तीनों पाइप को एक साथ ओपन किया जाता है, तो how much time will needed to make the tank full, वैसा ही क्वेश्चन है। ठीक है, बताइए आंसर, कितना आंसर आएगा, कितना आंसर आया इसका बताओ। मोहित कह रहे हैं ए, ओके, है ना, सिंपल है, तीनों को एक साथ ओपन करा दो, है ना, जो इनलेट पाइप होगा उनको प्लस कर देना, जो आउटलेट पाइप होगा उनको माइनस कर देगा, एज सिंपल एज that. ठीक है, पाइप ए जो है, पाइप ए जो है वो क्या है, फिल करने वाला टैंक है, फिल करने वाला पाइप है, तो तीस मिनट लेगा, तो दिस इज इनलेट पाइप, है ना। और पाइप बी भी क्या है, फिल करने वाला है सेम टैंक को टेन मिनट्स में, ये भी इनलेट पाइप है, ठीक है। एंड पाइप सी जो है वो एमपीटी कर रहा है फुल टैंक को चालीस मिनट में, ये आउटलेट है, ठीक है। अगर ये आउटलेट है तो सबकी टोटल कैपेसिटी पता चल जाएगी क्या, बिल्कुल, कितना एक सौ बीस, यहाँ से हम देखेंगे तो चार, यहाँ से देखेंगे तो बारह, और यहाँ से देखेंगे तो तीन, ठीक है। If all the pipe open together, ठीक है, then how much time will needed to make the tank full, तो कितने टाइम में फुल हो जाएगा आपको ये पूछा है। तो एक साथ ओपन कराना है तो आठ और ये कितना हो जाएगा सोलह, सिक्सटीन क्यों ऐड हो जाएंगे, और माइनस थ्री क्यों भी करना पड़ेगा क्योंकि ये आउटलेट है, तो बचा कितना थर्टीन, तो एक सौ बीस डिवाइडेड बाई तेरह, ठीक है, एक सौ बीस डिवाइडेड बाई तेरह, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, है ना, कितना आ जाएगा तेरह निम्मा एक सौ चार, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह होते हैं, नौ और सत्रह तो तीन डिवाइडेड बाई तीन इतने आवर्स, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्लियर, आसान। चलिए आगे बढ़े, इसको बताइए, इसको बताइए। इसमें तीन टैप्स हैं, ठीक है, इसमें तीन टैप्स हैं आपके, एक साथ ओपन किए गए तीनों टैप्स को वो फिल कर रहे हैं सिस्टर्न को, खाली सिस्टर्न को, इम्पंट एम्प्टी सिस्टर्न को दस मिनट में। Tap A alone can fill the तीस minute, tap B alone can fill it forty minutes, how long will it the tap C can fill the take to fill it. आसान ही है क्वेश्चन तो, है ना, क्वेश्चन तो आसान ही है, वैसे ही करना जैसा अभी किया था, सेम कॉन्सेप्ट है, कुछ अलग नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। ठीक है, तीनों जो हैं वो फिल करने में कितना टाइम ले रहे हैं, टेन मिनट्स। ए जो है अकेला फिल करने में कितना टाइम ले रहा है, तीस मिनट। बी अकेला फिल करने में कितना टाइम ले रहा है, चालीस। ठीक है, यहाँ से कितना आ जाएगा एक सौ बीस, यहाँ से कितना आ जाएगा बारह, यहाँ से तीन। ठीक है, अगर A plus B plus C कितना है, बारह है, तो सी का एफिशिएंसी यहाँ से पता चल जाएगी। कैसे, चार और तीन सात, तो बारह माइनस सात दैट is five, तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, पाँच। ठीक है, तो आपको यही तो बताना था कि how long with the tap C जो है अलोन फिल करने में कितना टाइम लेगा, तो 120 डिवाइडेड बाई पाँच यानी कि 24 minute. Option number B will be the correct answer. ठीक है, आसान है, इजी था। चलें आगे, चलो इसको बताइए, इसको बताइए क्या आंसर आएगा। इसमें टू पाइप्स हैं, ए और B can fill a tank of, अच्छा ये थोड़ा सा ट्विस्टेड है, हल्का सा ध्यान से करना इसको, ठीक है।
ध्यान से करना, लाइक कर दो गाइज। अमित कह रहे हैं, देखो मेरी तो बात मानते नहीं अमित ये, है ना, आप ही कह दो, आप ही बोल दो इन सबको। कितना आंसर आ रहा है बताओ, मैंने बोलना ही बंद कर दिया है अब, ना लाइक करते हैं ना शेयर करते हैं, तो एज your wish, जैसा आप चाहो। टू पाइप्स हैं, ए और बी जो है फिल कर रहे हैं एक घंटा और पिछहत्तर मिनट में, सेवेंटी फाइव मिनट्स में, है ना। तो इसका आंसर कितना आ रहा है बताओ जल्दी से। ओके ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, वन फिफ्टी मिनट्स, ठीक है जी। अच्छा hundred minute, okay option number A, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी भी आंसर आ रहा है, है ना, थोड़ा थोड़ा अलग अलग आंसर आ रहे हैं। चलो देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो यह कि यहाँ पे अगर एक घंटा लिखा है और यहाँ पे पिछहत्तर मिनट लिखी है तो ये अलग अलग तो नहीं हो सकती यूनिट्स, है ना। अगर आपको सेम उसमें करना है तो आपको यूनिट्स इक्वल करनी पड़ेगी, पहली बात तो यहाँ ये है, ठीक है। तो टू पाइप्स हैं, ए और B can fill a tank in the एक घंटा और पिछहत्तर मिनट में फिल हो जा रही है, ठीक है, respectively. There is also an outlet pipe C, एक आउटलेट पाइप भी है, दो तो फिल करने वाले हो गए, एक आउटलेट हो गया, ठीक है। All the three pipes are open together, तीनों को एक साथ ओपन कर लिया जाता है, ठीक है। और the tank is full in the fifty minutes, ठीक है। तो टैंक जो है फुल हो जाता है पचास मिनट में। So how much time will be taken by the C to, समझ में आ गया आपको, सी की इफिशियंसी निकालनी है बस, है ना, कुल मिला के। चलो देख लेते हैं एक बार। तो ए तो एक घंटा ले रहा है, तो एक घंटे को मैं साठ मिनट लिख दूं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। लेकिन ये इनलेट पाइप है, बी वाला जो है ना सेवेंटी फाइव मिनट्स ले रहा है, ये भी इनलेट पाइप है। Respectively there is also an outlet pipe C, एक सी आउटलेट पाइप है, तो ये खाली करेगा जी। If all the pipe three type pipes are open together, तीनों को एक साथ ओपन कर दिया जाता है, tank is full in the, अच्छा अब सुनो ध्यान से, तीनों को अगर मैं जब एक साथ ओपन करूंगा तो यहाँ अगर आप देखोगे ना, यहाँ अगर मैं बात करूं तीनों को एक साथ ओपन करने की, तो A plus B plus C हो जाएगा। उसको कितना आ रहा है, वो पचास मिनट ले रहा है।
ठीक है, वो पचास मिनट ले रहा है। तो साठ, पचास और पिचहत्तर और पचास, इसका आप क्या निकालना पड़ेगा आपको एलसीएम, है ना। तो कितना आ जाएगा अगर मैं बात करूँ तो पिछहत्तर तो वन फिफ्टी आ जाएगा, पिछहत्तर दूनी, है ना, तीन सौ कर लेते हैं, तीन सौ ले लेते हैं, तीन सौ क्योंकि सबसे कैंसिल आउट भी हो रहा है। यहाँ से देखोगे तो कितना आ जाएगा पाँच, यहाँ से देखोगे तो कितना आ जाएगा चार, क्योंकि सेवेंटी फाइव का डबल डेढ़ सौ और डेढ़ सौ का डबल फिर वन थ्री हंड्रेड होता है। इससे देखोगे तो कितना आ जाएगा छः, है ना। अब ये तो इसने पहले ही कह दिया कि सी जो है वो क्या है, आउटलेट पाइप है, ठीक है, ये तो पहले ही ऑलरेडी कह दिया है। अगर सी ऑलरेडी आउटलेट पाइप है तो ए प्लस बी तो आपको पता है ना कितना है, पाँच और चार नौ, है ना, और A plus B plus C कितना है, छः है। अगर A plus B plus C कितना है, छः है, और ए प्लस बी कितना है, नौ है, तो ऑब्वियसली आपको पता चल गया सी कितना आ जाएगा तीन, वो भी माइनस के, और माइनस सिर्फ ये डिनोट कर रहा होगा कि वो आउटलेट पाइप है। गॉट it, सबको समझ में आ रहा है? ठीक है, सी की एफिशिएंसी आपको पता चल गई, सी कितना है आपको तीन यूनिट जो कि आउटलेट पाइप होगा। और यही आपसे पूछा था कि सी जो है अकेला कितने टाइम में फिनिश कर देगा, कितने टाइम में एमपीटी कर देगा पूरे टैंक को, तो सौ, तीन सौ डिवाइडेड बाई तीन यानी कि आपका आ गया हंड्रेड मिनट, सौ मिनट उसको लगने वाली है। क्लियर सबको? मैं गुड मॉर्निंग बोलने आया हूँ सर। <laughs> गुड मॉर्निंग, ठीक है दीपांशु, बहुत बढ़िया। ठीक है, समझ में आया क्वेश्चन? काफ़ी सारे स्टूडेंट 150 भी कर रहे थे, 150 आंसर नहीं होगा पहली बात, ठीक है। तो मेन जो था वो आपको ये समझना था कि जब तीनों मिलेंगे तो 50 मिनट ले रहे होंगे, यानी कि सी की एफिशिएंसी आपको निकालनी है। तो इसमें ना रिवर्स इंजीनियरिंग लगाया करो ऐसे क्वेश्चंस में। रिवर्स इंजीनियरिंग होती क्या है, मैंने आपको कई बार बताया कि जो पूछा है, सपोज इसमें पूछा था कि सी कितने दिन में, कितने टाइम में फिनिश कर देगा, फुल टैंक को कितने टाइम में एमपीटी कर देगा, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए यहाँ से कि आपको सी की एफिशिएंसी निकालनी है कैसे भी करके, और सी की एफिशिएंसी अगर वो खाली कर रहा है that's why वो एमपीटी होगा, वो आउटलेट पाइप होगा, ठीक है। सर फाउंडेशन बैच में नॉन टेक की क्लासेस कब से होगी वो आपको पता चल जाएगा, आ, हर चीज़ के बारे में कुछ कुछ जानकारियाँ, ठीक है, वो आपको पता चल जाएगा। अरे शोभित बता, एक वीडियो अलग से बनाऊंगा ना सिलेबस स्ट्रेटजी पे, मैंने बोला तो था, ठीक है, मैंने बोला था आरआरबी JE का जो सिलेबस है और स्ट्रेटजी वाले पे एक वीडियो बना दूंगा मैं अलग से, है ना, कल टाइम नहीं मिला था, ठीक है। चलो इसको बताओ, इसको बताइए, ए बी सी है, तीन पाइप है, कनेक्टेड है टैंक से, ए और बी फिल कर रहे हैं, ठीक है, छः घंटे में, बी और सी भी फिल कर रहे हैं, ठीक है जी, ए और सी भी फिल कर रहे हैं, ठीक है, तो तीनों जो है फिल करने में कितना टाइम लेंगे आपसे ये पूछा है। शोभित नौ बजे चल तो रही है, शोभित नौ बजे चल रही है क्लासेस, है ना, सुबह नौ बजे बताया तो था आपको टाइमिंग, एक नौ बजे क्लास होती है, एक ग्यारह बजे क्लास होती है, दोनों क्लासेस का टाइमिंग आपको पता है। पेड की क्लासेस की टाइमिंग है तीन पी एम, है ना, ये पता तो है आपको। ठीक है, नोटिफिकेशन नहीं आया है, अच्छा वो फिर आप देखो शोभित, है ना, चाहे तो एक बार अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल कर लो यूट्यूब की एप्लीकेशन को, ठीक है। ठीक है, चलो इसको देख लेते हैं एक बार। तीन टैप टैप्स हैं आपके पास, वो ज्वाइन हो चुके हैं, पाइप्स जो है वो कनेक्टेड है टैंक से। तो इसमें स्टार्टिंग में इसने कहा कि ए और बी जो है ना, दोनों क्या है वो फिल करने वाले हैं, यानी कि दोनों क्या है इनलेट पाइप है, और वो फिल करने में कितना टाइम ले रहे हैं, छः घंटा। ठीक है, आगे इसने कहा कि बी और सी अगर मैं फिल कराता हूँ ना, ये भी इनलेट पाइप है दोनों के दोनों, तो यानी कि कुल मिला के तीनों ही इनलेट पाइप है, है ना, वो भी कितने हैं दस घंटा ले रहे हैं। और ए और सी जो है ये भी इनलेट पाइप है, ऑब्वियस है बात तो, और वो कितना बारह ले रहे हैं, ठीक है, अलग अलग। ठीक है, आपसे पूछा तीनों मिलकर कितना टाइम लेंगे, तो आसान हो गया अब तो। एफिशिएंसी तो टोटल कैपेसिटी पता कर लो टैंक की कितनी आ जाएगी, दस है, बारह है और छः है, तो अपन कितना ले सकते हैं यहाँ साठ ले लें, बिल्कुल ले लें, यहाँ दस, यहाँ छः, यहाँ पाँच। अब आपके पास ए प्लस बी की एफिशिएंसी आ गई कितना, यहाँ से अगर हम देखेंगे ए प्लस बी की एफिशिएंसी दस, बी प्लस सी की कितनी आ जाएगी छः, और सी प्लस ए की कितनी आ जाएगी आपकी पाँच। ठीक है, अब यहाँ से तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, सॉल्व कर लो इनको बड़ा आसानी से, है ना। बट ट्विस्ट क्या है वो समझो, दिखाता हूँ आपको ट्विस्ट। ट्विस्ट क्या है कि आपसे पूछा कि ए बी सी तीनों मिलके कितने टाइम में फिनिश करेंगे ना, तो मैं इससे जाऊं क्यों, फिर मैं तो यहां से चला जाता हूं ना, यहां से सबको ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा two into A plus B plus C, direct यहां से ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा दस और छः सोलह और पाँच इक्कीस, तो कितनी इफिशियंसी आ गई A plus B plus C की, डायरेक्ट इक्कीस डिवाइडेड बाई टू यानी कि साढ़े दस। तो इसको आप करोगे जब इक्कीस डिवाइडेड बाई टू तो एक सौ बीस डिवाइडेड बाई इक्कीस है ना, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, इक्कीस छिक्का एक सौ छब्बीस हो जाएगा, तो इक्कीस पंजे एक सौ पाँच हो जाएगा, ठीक है, इक्कीस पंजे पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, इक्कीस छिक्का छः एकम छः दूनी बारह, तो दो और एक तीन, तीन से कैंसिल आउट भी कर सकते हैं, तीन चौक बारह, तीन से तीन सते इक्कीस, सात, तो सात पंजे पैंतीस और पाँच बच जाएंगे, five five by seven, that is option number D will be the correct answer. आज बिन बना देना sir video RRB JE syllabus course भी बता देना, हमें ज्वाइन करना है आरआरबी JE का। सो अभी तो वो ज्वाइन तो कर ही सकते हो ना आप ऑलरेडी, अगर बैच ही ज्वाइन करना है, क्लास ज्वाइन करनी है तो वो तो ज्वाइन कर सकते हो ऑलरेडी, वेबसाइट पे है अवेलेबल, ठीक है। सो आपको करना क्या था इस वाले क्वेश्चन में स्पेशली कि A plus B plus C चाहिए तो मैं यहाँ से जाऊँगा, है ना, मैं इससे नहीं जाने वाला अब इक्वेशन करके। क्यों? इक्वेशन को आपको अलग अलग सबका निकालना पड़ेगा, उससे अच्छा क्या है मेरे पास साफ साफ दिख रहा है, यहाँ सबको प्लस कर दो, यहाँ से एफिशिएंसी निकल जाएगी A plus B plus C की, वही तो चाहिए मेरे को, ठीक है। तो ये ट्विस्ट आपको समझना था, ये अप्रोच आपको समझनी थी, ठीक है, क्योंकि सभी इसको सॉल्व तो कर लेंगे जिसने पढ़ा है, लेकिन कोई इस तरीके से जा रहा होगा जो इसमें दो मिनट लेगा, कोई इस तरीके से जा रहा होगा जो इसमें तीस सेकंड लेगा, है ना। यही डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा आपका सिलेक्शन के बीच में, ठीक है। चलो अच्छा, ये वाला क्वेश्चन मैं दे देता हूँ होमवर्क में, जिसको आप कमेंट सेक्शन में मेरे को कर देना। और जो भी स्टूडेंट आरआरबी JE के लिए पूछ रहे हैं या एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के लिए पूछ रहे हैं क्लासेस का ज्वाइन करने का तरीका, मैं बता देता हूँ। क्लासेस ऑलरेडी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं आपके, अगर आप चेक करोगे ना कैसे करना है मैं बता देता हूँ। आपको सर्च करना है यहाँ पे अड्डा 24/7, फर्स्ट लिंक जो है उस पर क्लिक करना है, ठीक है। ऑल कोर्सेज में जाके आपको क्या करना है, गेट एंड इंजीनियरिंग वाले पे जब आप क्लिक करोगे ना तब आपको यहाँ आरआरबी दिखाई दे रहा है। तो शोभित अगर आप पूछ रहे हो क्लासेस का तो आप इस पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। आरआरबी पे जैसे जाओगे ना, यहाँ ये फाउंडेशन कोर्स ही अवेलेबल है, तो यहाँ मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। पढ़ाने का तरीका आपने मेरे देख ही लिया कैसा है, है ना। तो पूरा सिलेबस बेसिक से एडवांस प्लस अर्थमेटिक दोनों रहेंगे इसमें, ऐसा नहीं है सिर्फ अर्थमेटिक रहेगा, दोनों रहेंगे। ये सिविल या मैकेनिकल जिस भी ब्रांच के हो आप उस पर क्लिक कर देना। सपोज आप सिविल के हो तो सिविल पर क्लिक कर देना। नीचे जाके आप स्टडी प्लान भी चेक कर सकते हो मेरा नॉन टेक का, यहाँ क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो जैसे आप बाय now पे क्लिक करते हो तो ये जो कूपन कोड है ये आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ रेट जो दिख रहे हैं आपको वो दिख रहे हैं ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे। इसको कम करने का तरीका आपको यहाँ कूपन कोड डालना, और वो कूपन कोड आपको पता ही है कितना है, वाई पाँच सौ सोलह, ठीक है। जैसे आपने वाई पाँच सौ सोलह यहाँ पे डाल लगाया, अप्लाई किया, अप्लाई करते देखो डिस्काउंट आपको दिखेगा यहाँ, और I think आप देख भी पा रहे होंगे, दिख रहा है सबको। आठ हज़ार आठ सौ चौवन रुपये का डिस्काउंट टू सिक्स फोर फोर में आप इनरोल कर जाओगे आर आर बी JE के बैच में, क्लासेज में, और जिसमें टेक प्लस नॉन टेक दोनों रहेंगी। और नॉन टेक में मैं स्पेशली बता देता हूँ, नॉन टेक में क्या है, नॉन टेक में आपका अर्थमेटिक तो है ही है, प्लस एडवांस वाला पोर्शन जो है जिसमें ट्रिग्नोमेट्री ज्योमेट्री आएगी आपके एग्जाम में दिखेंगे आपको क्वेश्चन, वो भी हम इसमें करने वाले हैं। आपका अंदाज ही अलग है पढ़ाने का।
बस तो अंदाज ही बदल देता है, बाकी तो बात नहीं बात नहीं, है ना। ठीक है, तो इस तरीके से ज्वाइन कर सकते हो वाई पाँच सौ सोलह कूपन कोड के साथ आप, है ना। सेवेंटी सेवन परसेंट ऑफ रहेगा, इसमें मेरी गाइडेंस रहेगी आपकी, है ना। और इसमें टेक प्लस नॉन टेक और नॉन टेक में भी स्पेशल अर्थमेटिक प्लस एडवांस दोनों रहेंगे, है ना, मैथ्स में। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप ज्वाइन कर लेना और फिर मिलते हैं एप्लीकेशन पे। जो भी कनेक्ट होना चाहता है तो फाउंडेशन कोर्स की क्लासेस, जो क्लासेस है फाउंडेशन कोर्स की, वो चलेगी फिर, ठीक है, बड़े धुआंधार स्पीड से, ठीक है। स्टार्टिंग में थोड़ी कम स्पीड रहेगी, बट जैसे आप थोड़े से पेस पे आओगे तो हम स्पीड बढ़ाएंगे और उसमें प्रीवियस ईयर भी रहेंगे आपके, है ना। तो वो भी मैं स्ट्रेटजी बताऊंगा आपको कि कैसे आपको टैकल करना है एग्जाम में आरआरबी JE को, ठीक है। <clears throat> चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और सीखते रहो, पढ़ते रहो, देखते रहो engineers Adda247। Bye bye, take care.